नमस्ते दोस्तों, मैं MAHIPAL CHAUDHARY MAHIPAL INTERIOR DECORATOR में आपका स्वागत करता हूं। और आज अपना वीडियो बहुत ही छोटा, सिंपल और आपके लिए ये इतना उपयोगी साबित होगा कि इस छोटे से वीडियो से आप किसी घर, फर्नीचर, प्लाट, यहाँ तक कि खेत को भी माप सकते हैं। और इसमें ये मैं ज़्यादा इस वीडियो को लंबा नहीं करूँगा, शॉर्टकट में आपको मैं एक ऐसी जानकारी दूँगा। ये इतना छोटा ट्रिक है कि कोई भी पाँचवीं पास लड़का भी एक बहुत ही अच्छा खासा इंटीरियर यानी फर्नीचर मिस्त्री बन सकता है। उसको इंची टेप के आंकड़े सीखने में किसी को एक साल लग जाता है, किसी को छः महीने लग जाते हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद में आपके ये सारे डाउट दूर हो जाते हैं कि चाहे इंची टेप कितना ही बड़ा हो, एक किलोमीटर का ही क्यों नहीं हो, तो सिर्फ आपको उसमें से जीरो से लेके एक फीट तक के आंकड़े समझ में आ गए तो आप किसी भी आंकड़े को आसानी से समझ सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। बहुत ही एक सिंपल, ये देखिए, ये मैंने यहाँ पे ये आंकड़े पूरे पहले से लिख के रखे हैं ताकि वीडियो के बीच-बीच में लिखने से अच्छा है डिस्टर्ब ना हो और वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देखिए इसमें लिखा हुआ है एक इंची, और एक इंची लिखने का जो ये तरीका है, तो यहाँ पे एक लिख के मैंने ऊपर दो इन्वर्टेड कोमा किया है और एक इंच लिखा है। तो ये एक इंच को ऐसे लिखा जाता है और एक इंच में आठ सूत होते हैं। अब आप सोचेंगे कि ये सूत क्या होता है, सूत बोले तो धागा, धागा जाड़ा पतला कैसा भी हो जाता, नहीं, उसका भी एक माप रहता है। एक सूत बराबर तीन एम एम होता है और तीन एम एम एक सूत बराबर तीन एम एम होता है। तो अपन इस स्केल में देखते हैं, ये देखिए, थोड़ा सा मैं इसको जूम करके दिखाता हूँ। ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये एक इंच है ये, और ये जो तीन के नीचे में देखो ये एक लंबी लकीर दिख रही है, इसका मतलब ये है कि एक सूत में तीन एम एम होते हैं। ये आपको देखो ये आसानी से दिखाई दे रहा है ये। तो ये यहाँ से यहाँ तक हो गया आपका एक सूत, और यहाँ तक हो गया ये आपका दो सूत, ये हो गया ढाई सूत, यानी इस लाइन से इस लाइन तक जो आपको दिखाई दे रहा है ये आधा सूत है। और यहाँ से लेके यहाँ तक मैं एक मार्किंग लगाता हूँ इसमें, अभी ये स्टील का है इसलिए इस पर पेन तो नहीं चलेगा, फिर भी ये यहाँ से यहाँ तक दो सूत हो गया, और ये तीन सूत, ये चार सूत। जैसे चार सूत होता है, चार सूत को अपन परिभाषित करते हैं आधा इंच। आधा इंच के हो तो वही बात है, चार सूत के हो तो वही बात है, बारह एम एम को हो तो भी वही बात है।
अब अपन देखते हैं यहाँ पे एक इंच आसानी से याद रहता है, एक इंच में आठ सूत होते हैं बस, और एक इंच में पच्चीस एम एम होते हैं। यानी ये जो डिजिटल टेप से मापते हैं उसमें थोड़ा बहुत समथिंग बताता है कि वो एकदम माइक्रो का माप भी बताता है, जो एक एम एम से कम होता उसको भी बताता है, लेकिन ये मिस्त्री की भाषा में इन सबको ऐड नहीं किया जाता है। आधा इंच, अब आधा इंच को लिखने में अपन ऐसा लिखते हैं एक बटा दो, और ये उसका जो निशान है यहाँ पे ये डबल इन्वर्टेड कोमा रहती है। और आधा इंच में सिंपली चार सूत होते हैं, ये मैंने पहले ही लिख के रखा है, और बारह एम एम होते हैं। अब आप ऐसा बोलेंगे कि यहाँ पे बारह एम एम होते तो ये चौबीस एम एम होना चाहिए, नहीं, चौबीस से थोड़ा बहुत ज़्यादा है, यानी समथिंग पच्चीस एम एम। अब इसको बोलते हैं पाव इंच। पाव इंच, पाव इंच बराबर होते हैं दो सूत। आप इंची टेप में यहाँ देखिए, ये यहाँ से लेके यहाँ तक जो दिख रहा है आपको, ये ये दो सूत है जहाँ पे मैंने ये लकीर खींची है, इसको ही पाव इंच बोलते हैं। ये पाव इंच हो गया, ये आधा इंच हो गया। और यहाँ पे आप देखिए एक के बाजू में यहाँ पे जो ये लाइन है, इसको यहाँ तक पौन इंच बोलते हैं, इस लाइन तक, ठीक है। और ये यहाँ पे एक इंच हो गए। अब अपन इसको गिन के देखते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ, आठ इंच का ये एक सूत हो गया, ये सवा इंची। अब आप सवा इंच को यहाँ पे एक इंची दो सूत भी बोल सकते हैं, सवा इंची भी बोल सकते हैं। ये एक इंची तीन सूत हो गया। आप सूत की दूरी को ध्यान में रखिए बस, और आपको कुछ भी नहीं इसमें ज़्यादा लंबा समझना है। और ये यहाँ पे देखो आधा इंची, यानी ये यहाँ तक डेढ़ इंची हो गया। आप इसको एक इंची चार सूत बोल सकते हैं, डेढ़ इंची भी बोल सकते हैं। ये यहाँ तक पौने दो इंची हो गया। आप इसको एक इंची छः सूत बोल सकते हैं, पौने दो इंच भी बोल सकते हैं। ये यहाँ पे एक इंची सात सूत हो गया, आप इसको एक इंची सात सूत बोल सकते हैं। और ये यहाँ पे दो इंच हो गया, दो इंच में बराबर ये सोलह इंच सूत होते हैं। और इसको अभी गिनने की कोई आवश्यकता है नहीं। यहाँ तक ये जो सेंटीमीटर दिखा रहे हैं, ये एक एक सेंटीमीटर के बीच में एक एक मिलीमीटर है। स्कूल में आपको ये मिलीमीटर सेंटीमीटर यही पढ़ाया जाता है, सूत का काम बहुत कम पड़ता है। जब मैं भी जब नया नया यहाँ पे ये काम सीखने को आया तो मुझे बस यही सिखाया गया, इंच सूत फुट बस, नहीं मीटर नहीं सेंटीमीटर नहीं मिलीमीटर। तो बस ये इतनी सी जानकारी है जो आपको पूरे इंची टेप की जानकारी देती है। हालांकि मैंने इसमें कि ये मीटर का भी माप लिख के रखा है। एक फुट में बारह इंच होते हैं और इसमें तीस सेंटीमीटर होते हैं।
तीस सेंटीमीटर। सेंटीमीटर को शॉर्टकट में सेमी लिखते और एक मीटर में उनचालीस इंच तीन सूत होते हैं। और इसको जब सेंटीमीटर में लिखेंगे तो ये सौ सेंटीमीटर होता है, सौ सेंटीमीटर। आप बड़ी स्केल पे कहीं भी एक मीटर के आंकड़े को देख सकते हैं। जैसे मेरे पास में ये बड़ा वाला इंच टेप है, तो मैं इसको आपको खोल के दिखाता हूँ। जहाँ से इसमें ये उनचालीस इंच है, ये देखिए। अब आप देखिए उनचालीस इंच, उनचालीस इंच के आगे जहाँ पे तीन सूत आ रहा है वहाँ पे बराबर एक मीटर दिखा रहा है। ये इंच टेप पूरी फैलाई हुई है, लाइव है, कहीं से भी उसमें कोई जॉइंट या काट छांट कुछ भी नहीं है। ये देखिए आपको आगे तक दिखाई दे रही है। और तो मैं आशा करता हूँ आपको ये छोटी सी वीडियो समझ में आई होंगी। प्लीज़ अगर आपको वीडियो ये पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और मुझे सपोर्ट करने के लिए आप मुझे कमेंट कीजिए। आपके दिमाग में अगर कोई भी प्रश्न है तो मैं आपको उसका उत्तर दूंगा और आपकी हर कमेंट का रिप्लाई दूंगा। धन्यवाद, जय हिंद।